Welcome guys, कैसे हैं? आशा है अच्छे होंगे। साथियों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में हमने सीखा था एक्स्ट्रा स्पेसेस को रिमूव करना या एक्स्ट्रा लाइन को रिमूव करना, लेकिन यही प्रॉब्लम यदि microsoft word में भी आए, बिल्कुल आ सकती है। यदि हम किसी और से टाइप करवा रहे हैं, वहाँ पे वो एक्स्ट्रा स्पेस डाल दे, या फिर हमने फाइल कहीं सॉफ्टवेयर से या ऑनलाइन डाउनलोड करी है, तो वहाँ भी हमारे पास बहुत सारे एक्स्ट्रा स्पेसेस आ जाते हैं वर्ड की फाइल में, डेटा काफ़ी बड़ा है, फिर हम सारे स्पेस कैसे रिमूव करेंगे? इसके लिए मैं इस वीडियो में आपको दो ट्रिक बताने वाला हूँ। तो ये टिप्स आपके लिए बहुत काम की हो सकती है, तो इनको सीखने के लिए इस वीडियो में अंत तक बने रहे। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। और साथियों, एक जानकारी देना चाहूँगा कि यदि आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल बिल्कुल स्टार्टिंग से सीखना चाहते हैं, कोई अच्छी स्किल प्राप्त करना चाहते हैं, तो हमने एक्सेल की सीरीज़ बिल्कुल स्टार्टिंग से शुरू करी है और उसको हम एडवांस तक लेके जाएंगे, जो कि हमने अपने दूसरे चैनल पर स्टार्ट किया है। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जिसका नाम है गुरुजी कंप्यूटर कोर्स। तो वहाँ पे जाके आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल स्टार्टिंग से एडवांस तक सीख सकते हैं। इसके बाद हम जल्दी microsoft word, पावर पॉइंट और एक्सेस की सीरीज़ भी शुरू करने वाले हैं। अब देखिए, ये जो स्पेस की प्रॉब्लम है, ये स्पेस की प्रॉब्लम कब आती है? या तो आप डेटा ऑनलाइन कहीं से डाउनलोड कर रहे हैं, या फिर डेटा एंट्री के लिए आपने किसी नए बंदे को दे दी और कीबोर्ड का स्पेस है वो थोड़ा लूज़ है। लूज़ का मतलब ज़्यादा सेंसिटिव है, थोड़ा सा टच होते ही स्पेस लग जाता है और उस जगह दो या तीन स्पेस लगना लाजमी है। यदि दो तीन तक स्पेस आपके पास है तो आप सिंपल क्या करेंगे, अपने डॉक्यूमेंट्स के स्टार्ट में आ जाएं और कर दें कंट्रोल एच रिप्लेस के लिए। हमने किसको रिप्लेस कराना है, यहाँ पे हम यूज़ करेंगे one two three, three time space हम यूज़ कर लेंगे और उस स्पेस को हमने वन स्पेस से रिप्लेस कराना है और रिप्लेस ऑल। तो आप देखोगे यहाँ पे 44 ऐसे आइटम थे जो हमारे थ्री स्पेस थे, वो रिप्लेस हो चुके हैं, राइट। उसके बाद भी देखो कुछ और स्पेस रह गए, यानी कि स्पेस कहीं कहीं पे तीन से ज़्यादा थे। तो फिलहाल जो भी मैंने यहाँ पे स्पेस हटाया है उसको मैं अंडू करा लेता हूँ, एक बार सारे स्पेस वापस ले आते हैं और अब बिल्कुल स्पेस रिमूव करेंगे यहाँ पे। बिल्कुल का मतलब ये नहीं बिल्कुल जो एक्स्ट्रा स्पेस है, सिंगल स्पेस हम रखेंगे। वापस से स्टार्ट में आएंगे डॉक्यूमेंट्स के में, करेंगे कंट्रोल एच और यहाँ पे हम फाइंड what के अंदर देखो यहाँ पे लिखेंगे ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे, एक स्पेस यूज़ करेंगे, ध्यान रखना, फिर से ब्रैकेट क्लोज। इसके बाद फिर से एक स्पेस यूज़ करेंगे, करली ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे, लिखेंगे two comma curly bracket close और नीचे रिप्लेस विद, इसको हमने किससे रिप्लेस कराना है, इसको हमने एक स्पेस यूज़ करेंगे सिंगल स्पेस के साथ, ठीक है। इसके बाद मोर ऑप्शन में चले जाएंगे और यहाँ पे हम करेंगे यूज़ वाइल्ड कार्ड, जो हमने वाइल्ड कार्ड यूज़ किया है उसका यूज़ हमने कराना है। चेक किया और कर देंगे रिप्लेस ऑल।
देखिए यहाँ पे अब 22 रिप्लेसमेंट ऐसी हो गई जहाँ पे एक्स्ट्रा स्पेसेस थे। ओके, क्लोज करा देते हैं। अब देखो यहाँ पे आपको कोई भी एक्स्ट्रा स्पेस नज़र नहीं आएगा, क्योंकि पहले जब बच गए थे एक्स्ट्रा स्पेस तो आपने देखा था वहाँ पे कुछ रेड कलर की लाइनें आ गई थी, है ना, एरर दिखा दी थी। अब कोई एरर नहीं है, बिल्कुल स्पेस हमारे एक्यूरेट स्पेस है। तो दोनों तरीकों में से आप कोई भी तरीका यूज़ कर सकते हैं एक्स्ट्रा स्पेस रिमूव करने के लिए। आई होप वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहें। हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं अपने चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर कर लें।